नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर India Ki Baat. आज जिन मुद्दों पे हम चर्चा करने जा रहे हैं उन पे हमारे साथ जुड़े हैं उर्मिलेश जी और मुकुल सरल। जिन तीन अहम मुद्दों पर आज आपके साथ इस कार्यक्रम में हम चर्चा करेंगे उसमें सबसे ज्यादा जलता हुआ सुलगता हुआ मुद्दा है देश के एक ऐसे राज्य का जो तकरीबन दो महीने से जल रहा है, Manipur, और उस पर अभी तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चुप्पी बनाई हुई है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी वहां पहुंचते हैं और उन पर भारतीय जनता पार्टी हमलावर होती है, उन्हें जाने से रोकती है। आखिर राहुल गांधी क्या मलहम लगा पाएंगे सुलगते हुए Manipur पर? और दूसरा सवाल एक ऐसा सवाल है जिस पर देश का लोकतंत्र टिका हुआ है। क्या इस लोकतंत्र में विपक्ष की सरकारें नहीं चलेंगी? क्या मोदी सरकार और उनके जो कारिंदे हैं, उनके राज्यपाल, वह सीधे-सीधे निर्धारित करेंगे कि कहां पर किसकी सरकार चलनी है और मंत्री कौन बनेगा, कौन नहीं बनेगा, किस मंत्री को बर्खास्त किया जाएगा? चर्चा तमिलनाडु पर होगी, जहां के राज्यपाल ने सीधे-सीधे एक कैबिनेट मंत्री को, M. K. Stalin के मंत्री हैं, उनको हटा दिया और कहा कि ये दरअसल पूरी जो जांच चल रही है उसमें हस्तक्षेप कर रहे हैं, सीधे-सीधे संविधान का उल्लंघन किया, आर्टिकल 163 का उल्लंघन किया। और तीसरा मुद्दा जुड़ा हुआ है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के 2024 का जो उन्होंने एजेंडा सेट किया समान नागरिक संहिता को लेकर, यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर, और एक पूरे देश में ध्रुवीकरण की राजनीति जोर शोर से शुरू हो गई है। हमने देखा कि बकरीद से लेकर तमाम त्योहारों पर किस तरह से जो नफरती ब्रिगेड है उसे पूरा का पूरा राजनीतिक वरदहस्त हासिल था। क्या देश इसी दिशा में आगे बढ़ेगा? सबसे पहले हम रुख करते हैं Manipur का, क्योंकि हमने देखा है, पूरा देश और दुनिया देख रही है कि Manipur दो महीने से सुलग रहा है, वहां हिंसा का दौर थम ही नहीं रहा है और मोदी सरकार जिस तरह से हाथ पर हाथ रख के बैठी है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो कभी बाढ़ पर, कभी साइक्लोन पर, कभी किसी क्रिकेटर को चोट लगने पर भी ट्वीट करते हैं, Manipur में जहां डबल इंजन की सरकार है वहां पर अभी तक एक शब्द नहीं कहे, जबकि पूरा Manipur और वहां के निवासी मांग कर रहे हैं कि मोदी सरकार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपना रुख स्पष्ट करें। इसी बीच हमने देखा कि राहुल गांधी वहां पहुंचते हैं और जिस तरह से उन पर हमला होता है, साथ ही साथ Manipur की जनता बड़े पैमाने पर उनसे मिलने के लिए आतुर रहती है, लाठीचार्ज होता है, आंसू गैस छोड़े जाते हैं। आखिर ये जो पूरा माहौल है, Manipur क्या सबक दे रहा है पूरे देश को, इस पर हम जानना चाहेंगे उर्मिलेश जी का पंच क्या है, आपका पंच इस पर?
देखिए, मैं समझता हूं कि ये भारतीय जनता पार्टी और जो उसकी सरकार है डबल इंजन, ये उन्हीं के द्वारा क्रिएटेड या मेड डिसास्टर है। इसके पीछे काफ़ी वर्षों से, बल्कि मैं महीना नहीं कई वर्षों से जो वहाँ पर जहर फैलाया गया है डिवीज़न के लिए कम्युनिटीज़ के बीच, उसका ये प्रतिफलन है, उसका ये कल्मिनेशन है।
मुकुल, इस पे आपका क्या पंच है?
भाषा, मेरा साफ कहना है कि भाजपा को मोहब्बत की दुकान नहीं चाहिए, वो नफरत का बाजार ही चाहती है। Rajnath Singh से लेकर संबित पात्रा तक सब राहुल गांधी के दौरे का विरोध कर रहे हैं और कह रहे हैं कि मोहब्बत की दुकान नहीं चलेगी। उन्होंने जल्दबाजी की, जबकि वहां दो महीने से आग लगी है।
इस पर मेरा साफ मानना है कि राहुल गांधी का जो हस्तक्षेप है, वहां जाना, वह स्वागत योग्य है और निश्चित तौर पर यह Manipur की जनता वहां से जो सवाल उठा रही है, जो उसका दुख दर्द है, उस पर कुछ हद तक मलहम लगाने का काम करेगा। मुझे उम्मीद थी कि तमाम विपक्षी दल भी वहां जाते और एक बड़ा मैसेज देते, शायद भविष्य में ऐसा हो तो अच्छा रहे। उर्मिलेश जी, Manipur, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की चुप्पी, हम सब देख रहे हैं कि हर चीज पर मोदी जी बोल रहे हैं, यहां तक कि दिल्ली विश्वविद्यालय वो पहुंच जा रहे हैं, Bhopal वो गए ही, वहां पर एक चुनावी उद्घोष एक तरह से उन्होंने कर दिया। Manipur ने ऐसी क्या दिक्कत है, क्यों नहीं उनके कदम, उनका प्लेन Manipur तक पहुंच पा रहा है?
भाई, मुख्य बात तो यह है कि अपनी विफलताओं का जो स्मारक है उसके बारे में वो क्यों बोलें? वो अपनी केवल सफलताएं गिनाएंगे और सफलताएं इतनी कम हैं, लगभग नहीं हैं, तो वो कुल मिलाकर जो डिवीज़न पैदा करने वाले इश्यूज हैं उनको ही उछालते रहते हैं हमेशा, या अतीत का कोई मुद्दा उठाते हैं, प्रागैतिक इतिहास का नहीं उठा पाते, पौराणिक काल का उठाते हैं, प्राचीन काल का उठाते हैं, मध्यकाल, तमाम कालों का उठाते हैं, लेकिन अपने नौ साल के कार्यकाल की जो बड़ी विफलताएं हैं, आप बताइए उनकी कोई आत्मालोचना दिखाई देती है? Manipur में ये क्यों हुआ है? इस पर एक बात आती है केवल मीडिया में भी कि साहब Kuki और Meitei आपस में लड़ रहे हैं। अरे भाई क्यों लड़ रहे हैं? पहले तो नहीं लड़ रहे थे। ये क्या हुआ? हाईकोर्ट में क्या हुआ? हाईकोर्ट से पहले क्या हुआ? इसकी पूरी जेनेसिस क्या है? इस पर कोई मीडिया ने भी कुछ एक अखबारों को छोड़कर, खासकर जो नॉर्थ ईस्ट के हैं या ईस्टर्न इंडिया के अखबार हैं, खासकर बंगाल के, इनके अलावा देश के दूसरे अखबारों में इंडियन एक्सप्रेस ने कुछ बेहतरीन रिपोर्ट्स जरूर की हैं, इसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन ज़्यादातर अखबारों ने, टीवी से तो मैं रिपोर्टिंग की उम्मीद ही नहीं करता, तो उन्होंने नहीं की, वेबसाइटों ने की हैं।
हैं, बहुत सारी वेबसाइटों ने की हैं। तो ये देश की जनता को असल में मालूम भी नहीं पड़ा है ठीक से,
नहीं, लेकिन देश की जनता को नहीं मालूम, लेकिन देश के प्रधानमंत्री और गृह मंत्री को तो मालूम है।
मालूम है, लेकिन ये उनका क्रिएटेड है, उनका इट्स कॉल्ड नो, उन्होंने ही इसको बनाया है, क्योंकि RSS बीजेपी बहुत वर्षों से Manipur में एक हिंदुत्व एजेंडे को लेकर काम कर रहे थे और उनका जो आ, मकसद था कि कैसे Meitei समुदाय में, Meitei समुदाय में हम एक व्यापक हिंदुत्वीकरण का अभियान चलाएं, और उसी अभियान के तहत ये सारा कुछ हुआ।
उनका भस्मासुर पैदा किया हुआ है।
और उसमें कुकीज़ और नागा जो हैं आइसोलेट होते गए, एलियनेट होते गए। Meitei समुदाय के जो लोग हैं जो भाईचारे के पक्ष में हैं, Meitei समुदाय में एक ही धर्म के लोग नहीं हैं, इसको समझना पड़ेगा।
जी जी जी। हम्म।
लेकिन ये जो कम्युनल डिवाइड किया गया ट्राइब्स में या कम्युनिटीज़ में, कम्युनिटीज़ के अंदर, एग्जैक्टली, ये जो खतरनाक जो प्रयोग है वो आज से नहीं बरसों पहले शुरू किया गया था।
मतलब एथनिक और कम्युनल दोनों डिवाइड है यहाँ बहुत। जी।
उसमें प्रचारकों का बड़ा रोल है, जो RSS के, बीजेपी के जो राजनीतिक जो प्रोपेगेंडिस्ट जाते हैं उनका है।
जी।
इस पर कैसे मोदी जी बोलेंगे, इस पर Amit Shah जी कैसे बोलेंगे?
मुकुल, एक बात जो साफ दिखाई दे रही है कि Manipur तीन मई से जल रहा है। Amit Shah गृह मंत्री भी वहां जाते हैं, कुछ नहीं हो पाता है, अपोजिशन की मीटिंग बुलाई जाती है, कुछ नहीं हो पाता है। लेकिन इसी बीच जो तस्वीरें दिखाई दे रही हैं उसमें महिलाएं बड़ी संख्या में तमाम समाज की, Meitei समाज की, Kuki समाज की, नागा समाज की बाहर आती हैं और वह शांति की अपील करती हैं। हालांकि हो सकता है शांति की परिभाषा अलग अलग हो सबकी, लेकिन एक चीज दिखाई दे रही है कि वे लगातार दो चीजें कह रही हैं। इस सरकार पे हमें रत्ती भर भरोसा नहीं है, हमें यह सरकार नहीं चाहिए, ऑलमोस्ट नो ट्रस्ट है। Meitei को ले लीजिए, Kuki को ले लीजिए, नागा को ले लीजिए, दो समाज तो सबसे ज्यादा बोल रहे हैं। ऐसे में ये जो शांति की प्रयास हैं, आपको क्या लगता है कि राहुल गांधी के जाने से इस प्रयास में कोई बढ़ोतरी होगी, कोई रास्ता निकलेगा?
हाँ, मैं राहुल पर ही फोकस करूं अगर, तो शांति की पहल का प्रभाव या उनकी यात्रा का प्रभाव तो होना शुरू हो गया है, लगभग दिखने लगा है। वहाँ जो <clears throat> एन बीरेन मुख्यमंत्री हैं, दबाव में हैं, उनके इस्तीफे की बातें चल रही हैं, राज्यपाल से उन्होंने समय मांगा है। यानी राहुल गांधी की यात्रा जो एक वहाँ के राजनीतिक संकट जो पैदा किया, जैसे उर्मिलेश ने कहा कि बीजेपी ने ही पैदा किया, तो उस पर एक दबाव तो उन पर बना है। और जैसे आपने भी कहा, मेरा भी मानना यह है कि जो काम प्रधानमंत्री को करना चाहिए था, सबसे पहले उन्हें Manipur जाना चाहिए था, लेकिन वो Bhopal जा रहे हैं, वो डीयू जा रहे हैं। तो Manipur जाना चाहिए था और शांति की अपील करनी चाहिए थी, लेकिन शायद उनके लिए वो महत्वपूर्ण नहीं है, क्योंकि वो एक चुनावी दृष्टि से देखते हैं हर राज्य को कि यहाँ दो सीट हैं, यहाँ एक सीट है, तो इसका बहुत फर्क मुझे 2024 में नहीं पड़ेगा। तो ये काम राहुल गांधी कर रहे हैं और राहुल गांधी की जो मोहब्बत की दुकान की बात है, अब इस पर हमलावर हुई है बीजेपी, यानी बीजेपी में खलबली है। वो कह रहे हैं कि उनके तीन मई से जल रहा है और 125 के करीब लोग तो बाकायदा मतलब सरकारी आंकड़ा है कि मारे जा चुके। वो कह रहे हैं कि एक कथित मौत शायद राहुल गांधी के दौरे की वजह से हो गई। आपका राज्य है, कोई नेता दौरा करने जा रहा है तो वहाँ व्यवस्था संभालना आपका काम है। तो लगातार रोड़े अटका रहे हैं, उन्हें रोका गया जब वो पहले दिन की यात्रा पर थे अपने। और तो Rajnath Singh यानी रक्षा मंत्री और संबित पात्रा प्रवक्ता लगातार राहुल पर हमला कर रहे हैं, उन्हें Manipur की वो नहीं। और जैसे आपने कहा कि महिलाएं शांति की अपील कर रही हैं, हमें ये तमाम तस्वीरें भी दिख रही हैं, राहुल गांधी से तमाम बच्चे महिलाएं मिल रहे हैं, वो उनसे अपने दुख दर्द कह रहे हैं। ये काम सरकार को करना चाहिए था। और मेरा इसमें एक और ये कहना है कि <clears throat> जैसे आपने कहा कि Amit Shah पूछ रहे हैं देश की जनता से कि राहुल गांधी प्रधानमंत्री हों या नरेंद्र मोदी, वो Manipur की जनता से नहीं पूछ रहे जो कह रही है कि एन बीरेन को हटाया जाए, कि मुख्यमंत्री कौन हो, एन बीरेन हो या नहीं हो या राष्ट्रपति शासन हो। वो जो Manipur सुलग रहा है उससे नहीं पूछ रहे हैं, वो देश से पूछ रहे हैं जिसके लिए 2024 में चुनाव होना कि कौन प्रधानमंत्री होगा। तो वही वाला मसला है, उनके लिए सब कुछ चुनावी गठजोड़, चुनावी गणित है। आ, मेरा तो इस पर यही मानना है।
आ, मुझे लगता है कि एक बात जो बहुत साफ दिखाई दे रही है कि Manipur के जलने से, सुलगने से और जिस तरह की एथनिक क्लींजिंग की खबरें आ रही हैं जो बहुत भयावह हैं, लेकिन इससे भारतीय जनता पार्टी को बहुत बड़े पैमाने पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि लोकसभा की सीटें नहीं हैं, अभी यहाँ चुनाव नहीं होना, लेकिन इसकी आंच मिजोरम तक पहुंची है, बाकी राज्यों तक पहुंची है। और एक चीज और जो साफ दिखाई दे रही है कि जिन चीजों पर प्रधानमंत्री नहीं बोलना चाहते हैं वो नहीं बोलते हैं, चाहे जितना भी दबाव हो। हमने इससे पहले भी देखा बृजभूषण शरण सिंह के मामले में भी, जब महिला पहलवान उतरे थे तब भी इस सरकार ने तकरीबन वही चुप्पी अख्तियार की थी। यहाँ उनकी डबल इंजन की सरकार है, लेकिन तब भी वही क्रम चल रहा है। अब हम चलेंगे अपने दूसरे मुद्दे की तरफ, जो इस समय एक बहुत बड़े संकट की ओर इशारा कर रहा है। बहुत साफ है संकट। ये संकट ऐसा नहीं है कि पहली बार किसी विपक्षी सरकार पर आया है, लेकिन जिस तरह से तमिलनाडु के राज्यपाल M. K. Stalin के एक कैबिनेट मंत्री को हटा देते हैं बिना एक शब्द उस राज्य सरकार से, उस मुख्यमंत्री से बात किए, और सीधे-सीधे देश के कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 163 की अवहेलना करते हैं, बाद में दबाव पड़ता है तब वो जरूर कहते हैं कि अभी वो निगोशिएट कर रहे हैं और वो अपना पहले वाला फैसला वापस ले लेते हैं, पूरी तरह से खत्म नहीं करते हैं, मामला खुला हुआ है। ये जो सारा का सारा हिसाब सामने आ रहा है, इससे ऐसा लगता है कि 2024 से पहले देश में जो विपक्ष की सरकारें चल रही हैं उनके लिए चल पाना मुश्किल लगता है। इस पर क्या है पंच उर्मिलेश जी आपका?
मैं समझता हूं कि तमिलनाडु में जो कुछ घटित हो रहा है वो संविधान की पूरी तरह अवहेलना है। और नागालैंड में जब ये सज्जन जो गवर्नर हैं इस समय तमिलनाडु के, R. N. Ravi साहब, रविंद्र नारायण रवि, ये जब गवर्नर थे तो उनके डिसमिसल की मांग वहाँ तमाम कम्युनिटीज़ ने की थी, तमाम संगठनों ने की थी। कुछ वही नौबत तमिलनाडु में भी उन्होंने पैदा कर दी है।
इस पर क्या है पंच मुकुल आपका?
आ, मेरा साफ मानना है कि मोदी सरकार राजभवन से सरकारें चलाने की कोशिश कर रही है। जिन राज्यों में उसकी सरकार नहीं है वहां वो राजभवन के जरिए अपनी सरकार चलाने की कोशिश कर रही है। चाहे वो केरल का मुद्दा हो, वहां राज्यपाल किस तरह मुखर रहे और हस्तक्षेप करते रहे, चाहे वो महाराष्ट्र का मुद्दा हो जहां कोश्यारी पूर्व राज्यपाल उन्होंने किस तरह का दखल दिया, चाहे वो दिल्ली के उपराज्यपाल का मामला हो, यानी राजभवन, एलजी ऑफिस, इससे ही वो सरकार चलाने की कोशिश कर रही है मोदी सरकार। तो भाषा इस पर क्या है आपका पंच?
मेरा ये साफ मानना है कि दरअसल ये भारतीय लोकतंत्र का संगोल युग है, यानी राजदंड का युग है। यहाँ देश के संविधान की जरूरत नहीं, कानून की जरूरत नहीं। एक राजा है और राजा के कारिंदे हैं जो राजा के हिसाब से अपने इच्छा को अमल करते हैं। जिस तरह से राज्यपाल ने एक कैबिनेट मंत्री को हटाया, यह दरअसल भारतीय लोकतंत्र में संघीय ढांचे के लिए खतरे की घंटी है। उर्मिलेश जी, ये जो पूरा का पूरा संकट आया, दबाव पड़ा तो कदम वापस लिया, लेकिन हम सब जानते हैं कि भारत में जिस तरह का लोकतंत्र चल रहा है उसमें राज्यपाल क्या कुछ कर सकते हैं। लेकिन यहां इन्होंने इतिहास रचा, ये मानना पड़ेगा। इससे पहले ये कोई राज्यपाल नहीं कर पाया कि आप एक सरकार है, सरकार बहुमत की सरकार है, बहुत कायदे से चल रही है, वहां पर आप उनके एक कैबिनेट मंत्री को, बालाजी को, सेंथिल बालाजी को आ, हटा देते हैं और कहते हैं कि भाई इनके खिलाफ जो मामले हैं वो मामले ऐसे गंभीर हैं कि अगर ये हटाए नहीं जाएंगे तो ये अभी हॉस्पिटल में भी गए थे, इनकी हार्ट सर्जरी भी हुई थी, जो मंत्री जिनके जिक्र यहाँ पर हम कर रहे हैं, वो वहां से भी प्रभावित कर सकते हैं। वो जुडिशियल हिरासत में है अभी, जिनको हटाने की बात हो रही है। तो इतनी क्या बेकरारी है भारतीय जनता पार्टी के पास कि एक सरकार तमिलनाडु में, तमिलनाडु में भारतीय जनता पार्टी के पास बहुत पॉलिटिकल स्टेक भी नहीं है, फिर भी इस तरह की बेचैनी क्यों?
देखिए, ये बीजेपी आमतौर पे जिन राज्यों में बहुत कमज़ोर है या नहीं के बराबर है, वहाँ ये करते क्या हैं कि अपने सहकर्मियों या सहयोगी जो हैं राजनीति में, उन सहयोगियों के जरिए जो मेन स्ट्रीम जो पॉलिटिकल जो स्ट्रीम है या पार्टी है उसको परेशान करना, उसको डिस्टेबलाइज करना, उसको मेंटली डिरेल करना ताकि वो अच्छा काम ना कर सके, ये खेल करते रहते हैं। तो अन्ना द्रमुक इनके रिमोट से चलने वाली पार्टी है जो तमिलनाडु में। तो अन्ना द्रमुक को ये आ, आगे बढ़ाने के लिए या उसको अपने इस्तेमाल के लिए वो ये ये लगातार प्रपंच रच रहे हैं। और रवि साहब को वहाँ ले ही जाया गया इसलिए कि तमिलनाडु एक ऐसा स्टेट है जहाँ बड़ी इच्छा है भारतीय जनता पार्टी की वर्षों से कि हम वहाँ कुछ कर दिखाएं, तो रवि साहब रहेंगे तो इनके लिए कोई दरवाज़ा खुलेगा। लेकिन रवि साहब जहाँ भी जाते हैं वहाँ जनता, पूरा समाज उनके खिलाफ खड़ा हो जाता है।
कुछ गड़बड़ घोटाला कर ही देते हैं, ना, नागालैंड में भी कर दिया।
हाँ, तो मैं हाँ नहीं, मैं आप घोटाला करते हैं कि नहीं करते हैं मैं नहीं जानता, लेकिन गड़बड़ जरूर करते हैं। और गड़बड़ ये करते हैं कि वो हर जगह अफसर की तरह काम करते हैं, संविधान के अधिकारों द्वारा एक निर्देशित या उसके द्वारा संचालित एक पदाधिकारी के तौर पे काम करने के बजाय जो संवैधानिक पद पर बैठा हो वो अफसर की तरह बात करते हैं, जैसे कोई किसी के हुक्म जो को, को जो बजाता हो, जैसे कलेक्टर है, जैसे एसपी है, उस तरह से। और खुदा न खास्ता ये आईपीएस हैं, तो वो एक मिजाज भी उनके पास उस तरह का है।
जी,
तो
क्योंकि यहां पर भी उन्होंने कहा कि हम अभी सलाह ले रहे हैं, ये फैसला वापस ले लिया लेकिन सलाह ले रहे हैं अभी,
हाँ, अब सवाल सवाल इस बात का है बहुत बड़ा कि भाई क्या कोई गवर्नर फैसला कर ले एक मंत्री को डिसमिस करने का without consulting the chief minister और बाद में उसको स्थगित कर दे और कहे कि अब मैं अटॉर्नी जनरल से बात करूंगा, अब मैं एडवोकेट जनरल से बात करूंगा। अरे भाई, आप बात करके ये फैसला किए होते
वो भी शाम को रात में।
आ, मैं इसमें कहूँ उर्मिलेश जी कि जो ये फैसला वापस लेना या कदम पीछे खींचने का मामला है, दरअसल ये एक बड़ा सवाल उठ गया पूरे देश में कि क्या राष्ट्रपति भी ऐसा कर सकती है कि मोदी सरकार की सलाह के बिना उनके कोई कैबिनेट मंत्री को हटा दें, बर्खास्त कर दें।
हैं?
तो एक बड़ा सवाल तो ये यही समझा जा रहा है कि गृह मंत्रालय से निर्देश गया कि भाई इस मामले पर अभी थोड़ा सा, पर आप ये देखेंगे, मेरा मानना है तमिलनाडु किस तरह से बीजेपी फोकस कर रही है, टारगेट कर रही है। सेंगोल युग का आपने बात की, सेंगोल कहाँ से आया, कैसे आया, सब देखा।
नहीं, क्योंकि मैं इस बात पे का भी जरूर दर्शक भी जरूर याद रखें कि संगोल को लेकर, यानी जो राजदंड नई संसद में स्थापित किया गया लोकसभा स्पीकर के बगल में, वो दरअसल उसका रिश्ता तमिलनाडु से है।
तो तमिलनाडु, मैं वही कह रहा हूं कि तमिलनाडु से है।
और दूसरी बात, नहीं, दूसरी बात जो गृह मंत्री Amit Shah ने बहुत साफ कही वहां जाकर कि वो तो भाजपा चाहती है कि कोई अगला प्रधानमंत्री तमिलनाडु से आए, क्योंकि तमिलनाडु से कोई प्रधानमंत्री नहीं आया।
जी जी, लेकिन खैर अभी उनके पास मोदी के अलावा दूसरा विकल्प तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश तो बात अलग है, उनके पास कोई विकल्प अभी है नहीं। तो मैं वही कह रहा हूं कि तमिलनाडु किस तरह फोकस किया गया, Manipur किस तरह इग्नोर किया गया सीटों के लिहाज से, और तमिलनाडु किस तरह से फोकस किया जा रहा है कि सेंगोल वहां से स्थापित हो रहा है, ब्राह्मण वहां से आ रहे हैं, और अब वहां के राज्यपाल बिल्कुल एक मुख्यमंत्री की भूमिका में उन्हें दिखाया जा रहा है। तो एक तो राजभवन से सरकारें चलाने की कोशिश विपक्ष की कर रहे हैं, उन्हें लगातार अस्थिर करने की कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह जहाँ जहाँ राज नहीं है वहाँ राज आए। और <clears throat> यही इन्होंने महाराष्ट्र में किया था जब कोश्यारी जी ने होशियारी की थी, और यही केरल में लगातार राज्यपाल हस्तक्षेप करते रहे। यही दिल्ली में आप एलजी के माध्यम से देख रहे हैं कि वो दिल्ली को चलाने की कोशिश कर रही है मोदी सरकार। तो मेरा मानना यही है कि संविधान का पूरी तरह उल्लंघन, संविधान को ओवरलैप करके, संविधान की धज्जियां उड़ाकर ये सब काम किया जा रहा है। और इस पर ये मुझे हैरत है कि वहाँ AIADMK इसका समर्थन कर रही है। आप कह रहे हैं कि वो रिमोट से चल रही है, वो ठीक है बिल्कुल, कि उसे ये नहीं जी
लेकिन एक मिनट एक मिनट मुकुल, मैं ये चाहूंगी कि संविधान तो खैर धज्जियां उड़ रही हैं, आर्टिकल 163 नहीं है। मैं ये चाहूंगी कि ये क्या संदेश है, क्योंकि 2024 सामने है और अभी पांच राज्यों में चुनाव होने बाकी हैं, तो दरअसल क्या ये भारतीय जनता पार्टी मतदाताओं को संदेश देना चाह रही है कि आप किसी को भी चुनेंगे, अगर हमारे अलावा किसी को चुना तो हम चलने नहीं देंगे? क्या इस तरह का कोई संदेश है? क्योंकि राज्यपाल ऐसा नहीं है, मैं ये मानती हूं कि मौजूदा जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है उसमें राज्यपाल अपने तय तो ये नहीं किया, ऐसा नहीं हुआ कि R. N. Ravi जी को अचानक ये इल्हाम हुआ कि वो ऐसा कर सकते हैं। ये जो फैसला है ये दरअसल क्या संदेश देने के लिए किया गया है उर्मिलेश जी?
दरअसल जो मुझे ऐसा लगता है कि आ, कई बार दिल्ली से ब्रीफ गया होगा और उन्होंने उस ब्रीफ के तहत काम किया होगा, बगैर विवेक का इस्तेमाल किया हुए या बगैर आर्गुमेंट किए हुए या डिस्कशन किए हुए। किसी ने कुछ कहा, आपने उसको आंख मूंद कर फॉलो कर लिया। एक गवर्नर को आंख मूंद कर फॉलो नहीं करना चाहिए, क्योंकि गृह मंत्रालय से या कहीं से भी कोई अगर संदेश आपके लिए आता है, आएगा ही, क्योंकि राज्यों में राज्यपाल क्या है, केंद्र का ही एक नुमाइंदा है। तो ऐसी स्थिति में मुझे लगता है कि पुनर्विचार करना चाहिए था, डिस्कशन करना चाहिए था। और केंद्र ने भी अगर ये उनको डायरेक्ट किया है तो यहाँ भी कोई डिस्कशन नहीं हुआ होगा सही लोगों के बीच, जो कानून जानते हैं, जो संविधान जानते हैं। नेता बहुत बड़े बड़े होते हैं लेकिन उनको संविधान की जानकारी नहीं
नहीं
लेकिन मुकुल ये बताइए, एक बात बताइए कि भाई जो राज्यपाल हैं, एक राज्यपाल अभी भारतीय जनता पार्टी के लिए मुसीबत बने हुए हैं Satya Pal Malik जी, लेकिन बाकी जितने राज्यपाल हैं, आ, हमने बात की केरल की, हमने बात की महाराष्ट्र की, तमाम जगहों पे आ, वो सीधे सीधे इंस्ट्रक्शंस पे काम करते हैं, तकरीबन वो पद ही वैसा है।
होती है।
हमने देखा, आपने राष्ट्रपति की बात की, राष्ट्रपति मुर्मू तो ये भी नहीं बोल पाए कि वो नई संसद का उद्घाटन है, वहां जाना <laughs> चाहती हैं। अभी एक मंदिर की भी फोटो आई जिसमें वो बाहर खड़ी हुई हैं, अंदर बाकी मंत्री हैं। तो ये सारी जो स्थिति है, इसमें क्या आपको लगता है कि राज्यपाल अपनी मर्जी से कर पाए होंगे?
नहीं नहीं, अपनी मर्जी का मामला नहीं, अपनी मर्जी का कोई मामला नहीं है।
त्वरित टिप्पणी आपकी।
और वो कह रहे कि कोई डिस्कशन नहीं होगा, डिस्कशन हुआ होगा, लेकिन दरअसल मोदी सरकार को ये वहम हो गया है या ये उसे अहंकार हो गया है कि वो जो चाहे वो कर सकती है। कोश्यारी जी ने जो महाराष्ट्र में बार बार क्यों जिक्र कर रहा हूँ, सुप्रीम कोर्ट ने टिप्पणी की कि राज्यपाल ने गलत फैसला लिया, लेकिन उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो पाई।
तो आपका कहना है कि इल्हाम हो गया हो। अब हम आ,
इल्हाम नहीं, सब वो जानते हैं, जानते बूझते हुए कर रहे हैं, लेकिन अभी स्थिति उस पर विरोध बढ़ते देखकर उन्होंने अभी कदम वापस लिया है।
जी जी, चलिए देखते हैं कि आगे क्या होता है। अब हम चलते हैं अपने तीसरे मुद्दे पर। बहुत अहम है तीसरा मुद्दा, क्योंकि इससे किस तरफ देश जाएगा तकरीबन यह निर्धारित होगा। हमने देखा कि प्रधानमंत्री अमेरिका की यात्रा से लौटे। अमेरिका में उन्होंने बहुत सहिष्णुता की बात की, संविधान की बात की, तमाम लोगों में आपसी भाईचारे की बात की, लेकिन आते ही पहली रैली जो उन्होंने एड्रेस की मध्य प्रदेश की राजधानी Bhopal में, और वहां उन्होंने समान नागरिक संहिता का उल्लेख किया कि इसे लागू करना चाहिए और एक तरह से चुनावी एजेंडा सेट कर दिया। इसी क्रम में पूरे देश में जब बकरीद मनाई गई तो हमने देखा कि जो पूरी नफरती ब्रिगेड है वह किस तरह से मुसलमानों और धार्मिक जो भाईचारा है उस पर हमलावर थी। इस पर क्या है आपका पंच उर्मिलेश जी?
देखिए, मैं समझता हूं कि RSS, जनसंघ और अब बीजेपी, इसका बहुत पुराना एजेंडा रहा है कि राम जन्म भूमि के नाम पर एक वहां पर बाबरी मस्जिद के ध्वंस के बाद मंदिर बनाना, और वो बन गया या बन रहा है। इसके अलावा एक था 370 को ख़त्म करना कश्मीर से, वो भी हो गया। ये तीसरा एजेंडा जो बचा हुआ है, मैं समझता हूं कि इसको 2024 के चुनाव से पहले एक पोलराइजिंग इंस्ट्रूमेंट के तौर पे इसका ज़बरदस्त इस्तेमाल वैसे ही किया जाएगा जैसे एक एक ज़माने में मंदिर के लिए किया जाता था या कश्मीर के लिए किया जाता था।
मुकुल, इस पे आपका क्या पंच है?
आ, मेरा पंच यही है कि जो लोग क्रिमिनल लॉ एक समान लागू नहीं कर पा रहे, वो लोग पर्सनल लॉ को एक बराबर करने की बात कर रहे हैं। जो संविधान को लागू नहीं कर पा रहे, जो मनुस्मृति की बात करते हैं, वो एक समान नागरिक संहिता लाने की बात कर रहे हैं। तो पूरा पूरा एक राजनीतिक और उनका एक हिंदू राष्ट्र की तरफ बढ़ता हुआ एक और कदम मैं इसे देखता हूं। भाषा, इस पर क्या है आपका पंच?
मेरा बहुत साफ मानना है कि दरअसल 2024 में मोदी सरकार के पास लोगों को आकर्षित करने के लिए कुछ नहीं है। पिछले 9-10 साल जिस तरह से उन्होंने शासन चलाया, जिस तरह से महंगाई और बेरोजगारी का कोहराम है, उसमें उनके पास अब सिर्फ और सिर्फ यही एजेंडा है कि वह यूनिफॉर्म सिविल कोड हो, मंदिर हो, या फिर हम देखेंगे कि जिस तरह से नफरती ब्रिगेड चारों तरफ फैलकर नफरत और नफरत खोल रही है, उसकी दुकान खोल रही है। अब 2024 की चुनावी वैतरणी इसी के जरिए मोदी जी पार लगाना चाहते हैं।
उर्मिलेश जी, समान नागरिक संहिता बहुत पुराना एजेंडा है। हम सब जानते हैं 2024 में चुनाव है, 2025 में RSS के राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के 100 साल पूरे हो रहे हैं। ये दोनों मुद्दे उससे जुड़े हुए हैं। लेकिन सवाल यहाँ बहुत सीधा सा है कि क्या इस देश में जहाँ इतनी विविधता है, आदिवासी राष्ट्रपति हैं और आदिवासियों के अपने जो पूरे कल्चर है, पूरे जो कानून है, मैं मुसलमानों और अल्पसंख्यकों की बात ही नहीं कर रही, मैं यहाँ बात कर रही हूँ देश के आदिवासियों की, वो कैसे एक्सेप्ट करेंगे, वो कैसे आएँगे समान नागरिक संहिता में?
नहीं, बिल्कुल आप सही कह रही हैं कि ये बिल्कुल अस्वीकार्य है पूरे समाज के लिए। मैं नहीं समझता कि बहुत सारे लोग जो इसको सपोर्ट कर रहे हैं, जो बीजेपी के वोटर हैं, वो भी नहीं जानते कि इसका क्या मतलब है, इसका इम्प्लीकेशन क्या है और इससे क्या घाटा होगा, क्या परेशानियाँ होंगी। मैं तो समझता हूँ कि जो भारतीय जनता पार्टी का कोर वोटर है, मान लीजिए अपर कास्ट हिंदू जिसको कह सकते हैं हिंदी हार्टलैंड में या दूसरे और हलकों में, उनको भी नहीं मालूम है कि समान नागरिक संहिता क्या है, क्यों है, इसके पीछे क्या कहानी है।
लेकिन उन्हें इतना पता है उर्मिलेश जी कि हाँ ये मुसलमानों के खिलाफ जाएगा और शायद इससे वो टाइट होंगे और ये एक अच्छा मुद्दा है।
Exactly exactly. और उनको उनको देखिए, भारतीय जनता पार्टी भी इसको इसलिए नहीं लागू कर रही है कि इस संविधान में इसको शामिल किया गया था और वो भी नीति निर्देशक सिद्धांतों में, डायरेक्टिव प्रिंसिपल में, तो ये इसलिए वो नहीं कर रही है, उसमें तो बहुत चीज़ें शामिल हैं, लेकिन वो इसलिए इसको कर रही है क्योंकि इसका दुरुपयोग, इसका जो बेजा इस्तेमाल वो माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ के खिलाफ करेंगे, वो उन लोगों में नहीं करेंगे जिनको समझते हैं कि वो उनके संभावित वोटर होंगे या उनके समर्थक होंगे।
डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में था जी।
This is the all what they want to do.
आ, मुकुल, एक चीज जो दिखाई दे रही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब अपने भाषणों में भी, जो भाषण उन्होंने Bhopal दिया, Bhopal में दिया, वो काफी कुछ उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री Yogi Adityanath की जो छवि है, जिसको लेकर जो कट्टर एक सेक्शन है वो बोलता है कि नहीं लीडर ऐसा होना चाहिए, काफी कुछ उसी तर्ज पर बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। क्या आपको लगता है इसका चुनावी फायदा होगा बीजेपी को?
हाँ तो वो हाँ देखिए वो इसी तर्ज पर इसलिए भी आए, जैसे आपने दो चीज़ें कही पहले तो कि 24 में चुनाव है 25 में RSS के 100 साल पूरे हैं। और इस तर्ज पर इसलिए भी आए हैं क्योंकि उन्हीं के संगठन RSS के मुखपत्र अब कह रहे हैं कि मोदी का करिश्मा करिश्मा थोड़ा कम हो रहा है। तो वो अपना एक और तीसरा कोर मुद्दा, जैसे उर्मिलेश जी ने भी कहा, उन्होंने पहले से ही उनका नारा रहा एक देश एक विधान एक एक निशान, इस तरह से। लेकिन मेरी आपत्ति, मेरा ये सोच जो कह रहे हैं कि अगर अपर कास्ट हिंदू को भी नहीं पता इसके क्या फ़ायदे, पर लेकिन हमें साफ दिख रहा है कि इसके क्या नुकसान है। और ये केवल एक संदेश देने के लिए लाया गया है। मेरा कहना साफ साफ, मैं बहुत संक्षेप में कहूँ कि जो मनुस्मृति का कानून लागू करना चाहते हैं, मैं हिंदू अपर कास्ट से भी पूछता हूँ, मैंने एक बार पिछली बार भी ये मुद्दा उठा था कि जब आप अपनी बहन को अपनी अधिकार नहीं दे रहे, अपनी बेटिया को अधिकार नहीं दे रहे अपने घर में, तो आप समान नागरिक संहिता की बात कर रहे हैं। तो ये एक बड़ा मुद्दा है। और क्रिमिनल लॉ बनाम ये पर्सनल लॉ जो वो सब एक समान करना चाह रहे हैं। क्रिमिनल लॉ कह रहा था कि ब्रजभूषण शरण को गिरफ्तार किया जाए, लेकिन वहां वो कानून सबके लिए एक नहीं है, मतलब जो पहले से है और वो नई बातें कर रहे हैं।
हालांकि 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 दोनों में एक फर्क है कि कानून सबके लिए एक है, इंप्लीमेंट नहीं कर रहे हैं।
हाँ, तो वही मैं कह रहा हूं कि तो वो इसीलिए इसीलिए उन्हें इम्प्लीमेंट कुछ कुछ लोगों के लिए करना है ये, जैसे वो सीएए के लिए वो करना चाहते थे, तो यही उनका वो है कि वो इस तरह के चीज़ें लेकर आ रहे हैं कि उससे एक समाज में बंटवारा पैदा हो और उनकी 2024 जो चुनाव है उसकी एक एक बड़ा मुद्दा बनकर ये सामने आए।
ये नहीं कहा जा सकता कि कानून सबके लिए नहीं है। जी जी। जी जी। तो मुझे लगता है कि एक बात जो बहुत साफ है कि चाहे मामला हो Manipur का, चाहे मामला हो समान नागरिक संहिता का, या फिर मामला हो कि किस तरह से जो एक नफरती ब्रिगेड चारों तरफ हमारे फैली हुई है, वह क्या देश के लोकतंत्र को, लोकतंत्र के लिए एक बड़ा खतरा पेश कर रही है। क्योंकि अगर बगल का घर जलेगा, Manipur जलेगा, तो ऐसा नहीं होगा कि हम सब बहुत लंबे समय तक सुरक्षित रह पाएंगे। इसलिए हम सबका फिक्रमंद होना बेहद जरूरी है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आप भी देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए India Ki Baat और न्यूज़ क्लिक, ताकि सच जिंदा रहे पूरी बेबाकी के साथ। शुक्रिया।